नमश्कार मैं प्रतिभा आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल हंगा कॉनर में आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी का हलुआ इसके लिए मैंने एक कटोरी घी लिया है एक कटोरी सूजी लिये एक कटोरी चीनी लिये और कुछ ड्राइफ्रूट्स लिये पहले ए थोड़े से रोस्ट करने से होता है कि उनमें पोश्ण होता है और हलूए में हमारो में टेस्ट भर जाता है दो बनित भूलय में हो जाएंगे ज्यादा टैम नहीं लेते हैं यह अब रोस्ट हो चुके हैं मैं इन्हें खटोरी में निकाल लेती हूं और फिर घी डालेंगे हम पूरन ही डालेंगे थोड़ा डालेंगे और इसी में हम फिर सूजी डालेंगे सूजी को खूब अच्छे से हमें भूनना है और जब तक भूनना है जब तक यह हलकी सी ब्राउन ना हो जाए क्योंकि सूजी के हलुए में सूजी को भूनना ही बहुत जरूरी होता है घी और डाल लेते हूं जिससे की हमारा एक-एक दाना अच्छे से फूले अब सूजी थोड़ी भूनने वाली है दो मिनेट बाद यह अच्छे से भून जाएगी सूजी का हलुए बड़ी क्विक रेसिपी है बहुत जल्दी बनता है और बहुत ही स्वाद लगता है और जब भी आपको कभी मीठा खाने का मानों तो यह दस मेट में सूजी का हलुए तैयार हो जाता है आण यह देखिए सूजी का अब चेंज होने लगा है इसका मतलब कि हमारी बू सूजी बंने वाली यह देखिए सूजी का कलर चेंज हो चेंज हो गया है सूजी अच्छे से बुण गई है यान li अब हम इसमें एक कट्रूरी चीनि डालेंगे। उसको भी अच्छे से मिक्स कल लेंगे। जब चीनि मेल्ट हो जायै तब पानी ऐड करेंगे। दो मिएक मेल्ट में ही इसमें पानी दालेंगे। यहmee फोड़ी caliber हो गयी है अब मैं इसमें पानी ऐड कर रहे हैं। जो हमने जि और इसमें हम एक इलाइची कूट के या पीस के डाल देंगे चाहिए आप इलाइची पाउडर भी डाल सकते हैं यह देखें अब हलुआ बिल्कुल रेडे होने वाला है इसी समय हम इसमें अपनी ड्राइफ फ्रूट्स आड़ करेंगे इससे वह अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और हम किश्मिश्वी अब डालेंगे बस इसको आप लगातार इसी तरह से चलाते रहिए जिससे की हलुआ बिल्कुल लगे नहीं वैसे तो इसमें गी इतना होता है कि कभी हलुआ लगता नहीं है पर चलाने से बहुत अच्छे से सूजी का एक एक दाना अच्छे से फूल जाता है आदा चमच इलाइची पौडर सूजी के हलुए में इलाइची पौडर की खुश्बू इतनी अच्छी हाती है कि अपना भी मन कर आता है इसे खाने का यह हलुआ हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है दो मिने टॉल लगेगी बस यह लीजिए गर्मा गर्म सूजी का हलुआ बिल्कुल तयार है आप इसको बनाईए और अपने परिवार को भी खिलाईए और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन तबाईए और शेयर भी कीजिए थेंक यू